इस वीडियो में हम बात करेंगे जंतु विज्ञान के वर्गीकरण से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के बारे में। तो पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे वर्गीकी का पितामह कहा जाता है? ऑप्शन है एंगलर, अरस्तु, लीनियस, थियोफ्रेस्टस। तो जो वर्गीकी के पितामह है वो है लीनियस, तो आंसर is Linnaeus. दूसरा क्वेश्चन, द्विनाम पत्ती के प्रतिपादक हैं। जो द्विनाम पत्ती थी वो किसने दी थी? ऑप्शन है लीनियस, थियोफ्रेस्टस, इचिसन्स, एंगलर। तो द्विनाम पत्ती के जो प्रतिपादक हैं वो है लीनियस, आंसर लीनियस। नया क्वेश्चन, वर्गीकरण का प्राकृतिक सिस्टम किस वनस्पतिक विज्ञानी प्रस्तुत किया था? भारतीय वैज्ञानिक ने, जर्मन के वैज्ञानिक ने, स्वीडिश ने या फिर ब्रिटिश के? तो इसका आंसर है स्वीडिश के वैज्ञानिक ने। <clears throat> नया क्वेश्चन देखते हैं, पुष्पी पादपों को रखा गया है। जो पुष्पी पादप हैं, ऐसे पादप जिसमें फूल लगते हैं, उनको किस श्रेणी में रखा गया है? क्रिप्टोगैम्स, फेनेरोगैम्स, ब्रायोफाइट्स या फिर टेरिडोफाइट्स। जो पुष्पी पादप हैं आवर्त बीजी, उनको रखा गया है फेनेरोगैम्स में। तो आंसर is phanerogams. इसके बाद अगला क्वेश्चन, अपुष्पी पादपों को रखा गया है। जो अपुष्पी पादप हैं जिम्नोस्पर्म, जिन पे पुष्प नहीं आते, ऐसे पौधों को अपुष्पी पादप कहते हैं, उनको रखा गया है क्रिप्टोगैम्स में। आंसर क्रिप्टोगैम्स। इसके बाद अगला क्वेश्चन, वर्गीकरण की आधारीय इकाई है। जो वर्गीकरण है उसकी आधारीय इकाई कौन है? जीन्स, फैमिली, स्पीसीज, ऑर्डर। तो जो वर्गीकरण की आधारीय इकाई होती है वो होती है स्पीसीज, जाति। इसके बाद अगला क्वेश्चन, हाइड्रोफाइट्स होते हैं समुद्री जीव, जलीय पौधे, पादप रोग या फिर जड़विहीन पौधे। तो आंसर है हाइड्रोफाइट से मतलब है जलीय पौधे। आंसर is hydrophyte, जलीय पौधे। अगला क्वेश्चन, द्विनाम पत्ती का अभिप्राय है पौधों के नामों को दो शब्दों में लिखना जो बताते हैं। द्विनाम पत्ती जो लीनियस ने दी थी <coughs> उससे क्या मतलब है? तो वंश या जाति, जाति या किस्म, कुल या वंश, गण या कुल। तो आंसर है वंश तथा जाति। जो द्विनाम पत्ती होती है उसमें पहला अक्षर वंश का होता है और दूसरा अक्षर उसकी जाति बताता है। तो आंसर is the वंश एंड जाति। अगला क्वेश्चन, जिन पौधों पर बीज बनते हैं किंतु पुष्प नहीं लगते, ऐसे पौधे क्या कहलाते हैं? आवर्त बीजी, अनावर्त बीजी, टेरिडोफाइट्स या फिर ब्रायो ब्रायोफाइट्स। तो ऐसे पौधे जिस पर पुष्प नहीं लगते हैं, केवल बीज बनते हैं, वो कहलाते हैं अनावर्त बीजी, जिम्नोस्पर्म उसको बोलते हैं। आंसर is आवर्त, अनावर्त बीजी। जीवाणु की खोज किसने की थी? आंसर फ्लेमिंग ने, लेम्बल ने, टेमिन ने या फिर ल्यूवेन होक ने। जो जीवाणु है उसकी खोज की थी ल्यूवेन होक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीवाणु से संबंधित निम्न कथ्यों में से कौन सा सही है? सभी जीवाणु स्वपोषी होते हैं, सभी जीवाणु विविध पोषी होते हैं, या फिर अधिकांश जीवाणु विविध पोषी होते हैं किंतु कुछ स्वपोषी भी होते हैं, या फिर लास्ट ऑप्शन है सभी जीवाणु प्रकाश संश्लेषी होते हैं। तो आंसर है सभी जीवाणु विविध पोषी होते हैं किंतु कुछ स्वपोषी भी होते हैं। जैसे नील हरित शैवाल है, उसको जीवाणु के वर्ग में रखा गया है, वो जो है कुछ स्वपोषी होते हैं, मतलब उनमें क्लोरोफिल पाया जाता है, इसलिए वो अपना भोजन खुद बना लेते हैं। तो अधिकांश जीवाणु विविध पोषी होते हैं किंतु कुछ स्वपोषी होते हैं, ये करेक्ट आंसर है। इसके बाद जीवाणुओं को पौधे माना गया है क्योंकि जो बैक्टीरिया उनको पौधों के समतुल्य रखा गया है, क्यों? ये गति नहीं कर सकते, इनमें कठोर कोशिका भित्ति होती है, ये विखंडन द्वारा गुणन कर सकते हैं, ये सभी जगहों पर पाए जाते हैं। तो आंसर है इनमें कठोर कोशिका भित्ति होती है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखेंगे, जीवाणविक कोशिकाओं में नहीं होता है। जो जीवाणु कोशिकाएं होती हैं उनमें क्या नहीं पाया जाता? कोशिका भित्ति, जीवद्रव्य कला, राइबोसोम या फिर सूत्रकणिका। सूत्रकणिका को बोलते हैं माइटोकॉन्ड्रिया। जीवाणविक कोशिका एक प्रोकैरियोटिक कोशिका है जिसमें जो सेल ऑर्गेनेल है वे नहीं पाए जाते इसका, तो इसलिए आंसर है सूत्रकणिका, मतलब माइटोकॉन्ड्रिया उसमें नहीं पाया जाएगा। जीवाणुओं की आकृति साधारणतः क्या होती है? छड़रूपी होते हैं, गोलाकार या फिर सर्पिल या फिर कोमारूपी। हालांकि ये सभी होती हैं, जीवाणु जो है वो इन चारों आकारों में मिलता है, पर जो सबसे साधारण आकृति है वो होती है बैसिलस, छड़रूपी। जो जीवाणु आकार में सबसे छोटे होते हैं क्या कहलाते हैं? गोलाणु, वाइब्रियो, दंडाणु या फिर स्पाइरिला। तो जो आकार में सबसे छोटे होते हैं वे होते हैं गोलाणु। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक गोल जीवाणु कहलाता है।
विब्रियो, बेसिलस, कोकस या फिर स्पाइरिला। तो जो गोल जीवाणु होते हैं वो होते हैं कोकस। इसके बाद अगला क्वेश्चन, एक सर्पिल जीवाणु को क्या कहते हैं? डिप्लोकोकस, बेसिलस, कोकस या फिर स्पाइरिलम। तो जो सर्पिल जीवाणु है उसको कहते हैं स्पाइरिलम। आंसर is spirillum. इसके बाद नया क्वेश्चन देखते हैं, वास्तविक केंद्रक किसमें अनुपस्थित होता है? जो वास्तविक केंद्रक है ट्रू न्यूक्लियस किसमें अनुपस्थित होता है? कवक में, लाइकेन में, जीवाणु में या फिर हरे शैवालों में। जो प्रोकैरियोटिक कोशिका होती है उसमें केंद्रक अब्सेंट होता है, इसलिए जीवाणु प्रोकैरियोटिक कोशिका है, तो आंसर है जीवाणु बैक्टीरिया। इसके बाद अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सर्वाधिक संख्या में पाए जाते हैं? शैवाल, कवक, जीवाणु या फिर कीट। सबसे अधिक संख्या में पाए जाते हैं जीवाणु, तो करेक्ट आंसर है जीवाणु। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, बैक्टीरिया में पाए जाने वाला संश्लेषी आशय कहलाता है। श्वसन मूल, मध्यकाय, वर्गीकी लवक या फिर जीनधर। इसका आंसर है वर्गीकी लवक। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, पाश्चर प्रसिद्ध है। पाश्चर जो लुई पाश्चर थे वो किसके लिए प्रसिद्ध हैं? प्रोटीन संश्लेषण के लिए, सूक्ष्मदर्शी के खोज के लिए, रोगों की जर्म थ्योरी के लिए या फिर शराब के किण्वन के लिए। तो आंसर है रोगों की जर्म थ्योरी के लिए। अगला क्वेश्चन, निम्न में से सबसे छोटा जीव है। सबसे छोटा जीव विषाणु, जीवाणु, माइकोप्लाज्मा या फिर यीस्ट। आंसर है माइकोप्लाज्मा। ये जो है सबसे छोटा जीव या जीवित सेल होती है। अगला क्वेश्चन, जो जीवाणु सीधे ही वायुमंडल नाइट्रोजन को नाइट्रोजन के यौगिकों में बदल देते हैं कहलाते हैं। विनाइट्रिकारी जीवाणु, सड़ाने वाले जीवाणु, नाइट्रोजन स्थिरीकरण जीवाणु और नाइट्रिकारी जीवाणु। तो आंसर है नाइट्रोजन स्थिरीकारी जीवाणु। ये स्थिति नहीं, स्थिरीकारी है, स्थिरीकरण वाला जीवाणु, तो ऑप्शन है नाइट्रोजन स्थिरीकारी जीवाणु। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मूल ग्रंथिकाएं पाई जाती हैं। जो मूल रूट नोड्यूल होते हैं वो किसमें पाए जाते हैं? कुछ लेग्यूमिनस लेग्यूमिनेसी में पाए जाते हैं, केवल कुछ लेग्यूमिन पादों में, सभी लेग्यूमिनेसी पादों में, किंतु अन्य पौधों में कभी नहीं, या फिर सभी पौधों में पाए जाते हैं। तो आंसर है कुछ लेग्यूमिनस में पाए जाएँगे तथा कुछ अन्य पौधों में भी पाए जाते हैं। तो पहला ऑप्शन करेक्ट है।
अधिक नमक वाले अचार में जीवाणु जीवित नहीं रह पाते क्योंकि जो अधिक साल्ट वाला जो पिकल अचार होता है उसमें जीवाणु जीवित नहीं रह पाते, इसका क्या कारण है? तो देखते हैं। ये जीव जर, ये जीव द्रव्य कुंचित हो जाते हैं और इस तरह मारे जाते हैं। अचार में जीवाणुओं के जीवित रहने के लिए आवश्यक पोषक पदार्थ नहीं होते हैं, या फिर नमक जनन का संदमन करता है, मतलब जनन को रोक देता है उनके, <clears throat> या फिर जीवाणुओं को जनन के लिए पर्याप्त प्रकाश नहीं मिल पाता। तो आंसर है ये जीव द्रव्य कुंचित हो जाते हैं और इस तरह मारे जाते हैं, उनका जो जीव द्रव्य है वो संकुचित हो जाता है, सिकुड़ जाता है। नया क्वेश्चन देखते हैं। मानव की आंत में पाए जाने वाला जीवाणु है, जो मानव है उसकी आंत में कौन सा जीवाणु इनमें से पाया जाएगा? Corynebacterium, Escherichia coli, Vibrio cholerae, Bacillus anthracis. तो आंसर है एस्चेरिचिया कोलाई, ई कोलाई इसको साधारण नाम से बोलते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन, तपेदिक उत्पन्न करने वाला जीवाणु है जिससे टीबी होती है, साल्मोनेला, माइकोबैक्टीरियम, डिप्लोकोकस या फिर स्ट्रेप्टोमाइसिस। तो आंसर है माइकोबैक्टीरियम, इससे टीबी तपेदिक होता है। नया क्वेश्चन, भोजन की विषाक्तता उत्पन्न होती है, जो भोजन है वो विषैला हो जाता है किसके कारण? ये सभी जीवाणु के नाम है, क्लास्ट्रीडियम टिटेनी के कारण, क्लास्ट्रीडियम बोटुलिनम द्वारा, साल्मोनेला टाइफिस द्वारा या फिर बैसिलस एंथ्रेसिस द्वारा। तो आंसर है क्लास्ट्रीडियम बोटुलिनम द्वारा। नया क्वेश्चन देखते हैं। एंटीबायोटिक्स अधिकांशतः किससे प्राप्त होते हैं? कवकों से, विषाणुओं से, जीवाणुओं से या फिर आवर्त बीजों से। जो एंटीबायोटिक्स होते हैं वो किससे प्राप्त किए जाते हैं? तो सबसे ज़्यादा वो मिलते हैं जीवाणुओं से। अगला क्वेश्चन देखते हैं। यदि एक कोशिका प्रति 20 मिनटों में विभाजित होती है तो दो घंटे में कितने जीवाणु बनेंगे? तो आंसर है चौंसठ जीवाणु वहाँ से बन जाएँगे। नया क्वेश्चन देखते हैं। नाइट्रोजन नाइट्रोजन यौगिकीकरण में निम्नलिखित में से कौन सी फसल सहायक है? तो चावल, गेहूं, फली या फिर मक्की। तो उत्तर है फली। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नाइट्रोजन स्थिरीकरण में लेग हीमोग्लोबिन का क्या अर्थ है? ऑक्सीजन का अवशोषण या फिर जीवाणुओं का पोषण या फिर जड़ों को लाल रखना या फिर प्रकाश का अवशोषण। तो आंसर है ऑक्सीजन का अवशोषण। नया क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा रोग बैक्टीरिया से होता है? तपेदिक, पीलिया, चेचक, मम्पस। तो जो बैक्टीरिया से होने वाला रोग है वो है तपेदिक, टीबी। हमने अभी देखा था माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस द्वारा ये हुआ था।
मर्दा की धान की पैदावार बढ़ाने वाला मुक्तजीवी जीवाणु कौन सा है? ये बताना है। राइजोबियम, एजेटोबैक्टर, एसीटोबैक्टर या फिर एनाबीना। तो इसका सही उत्तर है एनाबीना। नया क्वेश्चन देखते हैं। परसितन खाद्य परिरक्षण में मदद करता है, जीवाणुओं को मारकर, जैव रासायनिक अभिक्रिया की दर को कम कर कर, या फिर एंजाइम क्रिया नष्ट कर कर, खाद्य पदार्थ को बर्फ की परत से ढककर। तो आंसर है जैव रासायनिक अभिक्रिया की दर को कम करके। नया क्वेश्चन देखते हैं। दही जमाने में निम्नलिखित में से किस सूक्ष्म जीव का प्रयोग किया जाता है? एसिटोबैक्टर, ल्यूकोनोस्टोक, बैसिलस या फिर लैक्टोबैसिलस। तो दही जो जमता है वो जमता है लैक्टोबैसिलस के कारण। अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किसके द्वारा दूध खट्टा हो जाता है? प्रोटोजोआ, बैक्टीरिया, वायरस या फिर निमेटोड। तो दूध का जो खट्टा होना है वो होता है बैक्टीरिया के कारण। आंसर है बैक्टीरिया। अगला क्वेश्चन देखते हैं। दूध के दही के रूप में जमने का कारण अभी हमने पढ़ा है लैक्टोबैसिलस। नया क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से कौन सा सहजीवी नाइट्रोजन यौगिकीकरण जीवाणु है? जो सहजीवी नाइट्रोजन यौगिकीकरण जीवाणु है उसका नाम बताना है। राइजोबियम, एजोटोबैक्टर, जेंथोमोनास, स्यूडोमोनास। तो जो सहजीवी होता है लेग्यूमिनेसी कुल के पौधों में पाया जाता है वो होता है राइजोबियम। अगला क्वेश्चन, सर्वप्रथम विषाणु की खोज की थी स्टॉकमैन ने, इवानोवस्की ने, स्टैनले या फिर स्मिथ ने। सबसे पहले जीवाणु की खोज की थी इवानोवस्की ने। तो correct answer is the Ivanovsky.